एक बंदा जिसे मैं बहुत नोटिस करता हूँ और अगर आप यंग एज में हो और अपनी स्टाइल की गेम को ऊपर लेके जाना चाते हो और ट्रेंड के हिसाब से भी रहना चाते हो देन वो बंदा है द विराट कोली और इस वीडियो में हम उसी के फैशन सेंस का पोस्ट जाता है और आगर अगर विराट कोली की ऐसे किलर्स पेनते हैं जो हम लडको को पहनने चाहिए ज्यों हम लड़को के लिए ही अनि मैं में निट्रल कलर्स कहता हूँ अब ये कौकोन से कलर्स होते है यह होते हैं मैं ब्लैक ग्रे शेर ऐब ब्राउन नेवी ब्लु वाइड हालां कि पूरी लिस्ट मैंने नीचे description में लिख दिया है अब इन colors को पहनने का benefit क्या होता है वो ये benefit होता है कि आपकी चाहिए कोई भी age हो चाहिए आप छोटे हो चाहिए आप बड़े हो men neutral colors आपके उपर अच्छे लगेंगे दूसरा benefit क्या होता है कि ये कम risky होते है कम risky खहने का क्या मतलब होता है कि अगर आप अंधेरे में, कमरे में जाओगे और एक jean उठालो, और एक shirt उठालो या टी-shirt उठालो, दोनों को matching घर के पहनो तब भी आपकी matching बड़े अराम से हो जाएगी तो मेरे भाई, अगर आपको अपनी collection build-up करनी है, then make sure सबसे पहले आप अपनी collection में neutral colors add करो, क्योंकि उससे कहाँगा कि आपके पास options बहुत जादा होंगी और दिमाग जादा खोटी नहीं होगा नमबर टू, white sneakers जब से bee can't शुरू हुआ है हम white sneakers की तरीफ कर रहे हैं आज भी कर रहे हैं और आगे भी करेंगे आपने मुझे white sneakers बहुत बार पहनने देखा होगा और अगर आप विराट कोली को भी notice करते हैं, then आपने ये भी notice किया होगा कि विराट कोली किसी और कलर के sneakers पहनने के बज़ाए white कलर के sneakers ज़्यादा पहनता है और ये बात उन्होंने किसी एक website को interview में भी बताई थी अब इसके पिछे reason क्या है इसके पिछे भाई, reason ये है कि again कोई effort नहीं करने पड़ते ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना बढ़ता आप किसी भी casual dress के साथ अपने white sneakers को आख बंद करके पहन सकते हो number 3, accessories जैसे खीर में जब तक किशमिश और बिदाम ना डालो खीर खाने का मज़ा ही नहीं है वैसे ही आपने outfit पहन ली उपर से लेके नीचे तक आप बिलकुल tip top लग रहे हो लेकिन अगर उसके साथ अपने accessories को add नहीं किया तैन मेरे भाई वो खीर में बिदाम और किशमिश नहीं डले हैं अब accessories क्या add करते हैं अगर हम Virat Kohli को study करें तैन Virat Kohli ने एक interview में बोला था कि वो अपनी watch को लेके और band को लेके obsessed हैं और अगर आप Virat Kohli की कोई भी बाहर वाली pick देख लो बाहर वाली pick कहने का क्या मतलब है वो किसी event पे गए हैं या फिर कहीं और बाहर से आ रहे हैं उन्होंने watch हमेशा पहननी होती है क्योंकि watch एक ऐसी चीज है जो आपका instant आपके style का instant level अप करती है मैं काफी दिनों से बोलता आ रहा हूं अपने style में watch जरूर add करो number 4 fitting हम बीकेड में शुरू से यही बात करते आया है कि आपके style में fitting राजा है राजा आपने महांगी चीज पहनी है लेकिन और अगर आप विराट कोली की भी fashion sense को देखो उन्होंने जो भी कपडे पहने हैं वो उन्होंने अपनी fitting के हिसाब से और latest trend के हिसाब से पहने हैं मैं latest photos की बात करना हूं परानी photos की बात नहीं कर रहा अब अगर हमें विराट कोली की सारी fashion sense को हमें sum up करना हो then हम उसे चार words में sum up कर सकते हैं वो है minimum efforts, maximum benefit हमें colors में minimum effort, benefit, maximum मिला, white sneakers में कोई effort नहीं लेकिन benefit, maximum मिला, accessories में सिरफ दो accessories आपकी style की game को ऊपर लेके जाती हैं बाकि इन सभी में fitting बहुत बड़ा role play करती है इस विराट कोली fashion sense का postmattum आगे आप कौन सी celebrity का postmattum देखना चाते हो नीचे comment करके बता दो अब उसका postmattum कर देंगे बाकि इस बीकांट मिलते हैं अगली वीडियो में like, comment, share and subscribe क्योंकि ये आपका ही channel है